भारत में सरकारी नौकरी का काफी क्रेज है उससे भी जादा गवर्मेंट जॉब में प्रमोशन पाने का अधिकार भी है। काइटेरिया का उलेक नहीं किया गया है। ऐसे में सरकारी नौकरी में प्रमोशन का दावा नहीं कर सकते हैं। को लेकर हमारा समविदान साइलेंट है। सुप्रीम कोट ने अपने फैसले में आगे कहा कि विधाय का और कारेपाली का प्रमोशनल पोस्ट की जरुतों को ध्यान में रखते हुए इसको लेकर नियम बनाने के लिए स्वतन्त रहे। CGI चंदरचूड की पीट ने कहा भारत में सरकारी करमचारी को प्रमोशन को अधिकार के तौर पर जताने का अधिकार नहीं है। समिधान प्रमोशनल पोस्ट को भरने के लिए क्राइटीरिया का उलेक नहीं करता है। प्रमोशन सेलेक्शन के लिए बनाएगे निती परियाप्त है या नहीं। हाला कि समिधान के अनुचित सोला समान अफसर की समानता के तहत विचार किया जा सकता है कि इसका उलंगन तो नहीं हुआ। सीजी आई चंदरचूर की अध्रक्षता वाली पीट ने सिनियोरिटी लिस्ट कम मेरिट और मेरिट कम सिनियोरिटी का भी उलेक किया। सुप्रीम कोट ने कहा कि सिनियोरिटी को प्रमोशन का अधार इसलिए बनाया जाता है कि संबंधित कर्मचारी के पास जादा अनुवव है। लिहाजा वह बहतर तरीके से सक्षम है। साथ ही इससे भाई भतीजावात पर भी काफी हद तक लगाम लगता है। क इसनियोरिटी का मेरिट और मेरिट कम स्यॉरिटी का भी उलेग किया। सुप्रीम कोट ने प्रिश्ट क्या कि यह केस को देखते वे तै किया जाता है और पत्थर की लखिर नहीं है। कि खास तोर से जब देश का इतना बड़ा लोग तांत्रिक त्यार है चुनाव हो रहे हैं वोटिंग है भी चार जुनको रिजल्ट आ जाएगा कम से कम तब तक के लिए वो देश में रहे हैं देखें ये फैसला तो इस एलेक्शन कमिशन और चीजी आई के अगर हम बात करते हैं तो लों के बीच में क्या फैसला होगा क्या नहीं होगा ये पबलिक इसमें क्या सोचेगी हम अपना विचार जरूर देंगे हम मेरा विचार बड़ा सीधा सा है इसमें कि अगर चीजी नहीं थी उसमें कोई वाकिनी पुरे पुर्ट की चूटी होनी थी इससे पहले के फैसले पर आ जाते हैं जिस तरीके से फैसला तुनाया कि नहीं तोड़िये सेवेंटीन सी ज्यू है वह वाकि एक सिक्रेट डेक्वमेंट है साय का चिक्रेट डॉक्मेंट हम आप कीज़ेगर अगर को आप अलेक्शन कमिशन ने कह दिया कि नहीं यह तो हमारे अपने यूज के लिए है सिर्फ जो है एलेक्शन कमिशन के इस्तमाल के लिए प्राइवेट कैसे है यह एक ओपन बात है चोटा सा दस साल का बच्चा इस ब गुप्त दस्तावेज है जिसे वो दूसरे देश के नागरिकों को नहीं दिखा सकते यानि देश के नागरिकों को ही आपको 17C देना है कैसे आप कह सकते हैं किस कानूर के तहता आप आप यह बाग कह रहे हैं नहीं वह तो सिक्रेट डोकुमेंट हो जकता है अगर एलेक्श दाला और हमारा टोटल वोट कितना कंड़क्ट हुआ है उसका परसंटेज आप डाल देते हैं पूरा नहीं दालते हैं उसके बाद आप चूट देते हैं कि एलेक्शन कमिशन की मर्जी है कि इस बात से कंविंस नहीं हो रहा है कि चुनाव में कहां कहां क्या दानने रहे हैं कि अभी तक सुप्रिम कोड का बहुत जादा सब्सक्राइब इस मामले पर नहीं दिखाए दिया कि आपको लगता है कि इसकी वज़े से विपक्ष के मुद्धे जो है वो कमजोर हुए और सरकार को यहां पर एक लचर या एक फ्लेक्सिबल मैं कह सकती हूं कि एक फ्लेक्सिबिलिटी मिली यहां पर मूग करने के लिए इसके दो गेम है मिलता जी दो गेम इसको समझेगा देखे जब हम किसी भी देश के अंदर जब एलक्षन होते हैं तो एक वो होता है जो लिडर्शिप जो है चुनावी केंपेंड में अपनी भाशा का इस्तमाल करते हैं अपने जो उनका चुनावी एजेंडा मनफस्तो एलक्षन में मैनुपलेशन कर दिया चाइना ने अमरीका के अंदर एलक्षन में मैनुपलेशन किया बड़े-बड़े अख़बार जो दव वसिंटन पोस्त दगाड नियार और यरुसलम पोस्त ये सब चीज़े जो बड़े-बड़े न्यूस पेपर्स होते हैं वो उसमें इलजाम लगाते हैं और बड़े-बड़े लिदर उसमें अमरीकन रासपती और दूसरे रशियन रासपती है इस तरह कि अगर तुपर पावर बिये कहते हैं के लेक्षन का मैनुपलेशन होता है और मैनुपलेशन कैसे होता है यानि अंटर फेयर किया को डिरेक्ट किसी का ह पूल दिया है सोचल मीडिया का या फिर उसको ब्लॉप करके सिब तो जो भी किसी तरह का कंटेक्ट था उसको आपने सिमिद कर दिया है यह इसके इस तरह के बहुत सारे गेम प्लान किये जाते हैं जिसमें आप जो विचार पब्लिक तक पहुंचने देना चाते हैं उससे इन्फलेंस कर जाता है तो दो या तीन परसेंट करने का मतलब होता है विरिता जी नहीं बार दो या तीन वोट पर सिस्थ के फलक्शुएशन से सोसू सीट का फरक पड़ जाता है तो यह जो सुरते हाल है कि हम जिस पर हम बात करना चाहते हैं वो यह है यह अगर ौट ये कोट के फैसले जब इवियम को आप बाना बना सकते हैं कि बेए लेक्शन दुबारा नहीं करवाई जा सकते हैं अगर इवियम पे हम हटा दे तो फिर परदान मंत्री के एक्स्टेंशन बनेगी तो कैसे तैयारी होगी बहुत सारे बाने हो सकते हैं ये कोई बाना नहीं है जो already public में था, वो public को आप नहीं दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं, का मतलब फैसला भी आप नहीं सुना रहे हैं, कि आप public के पर भी election commission बहुत बड़ा जवाब दे, election commission को ये, ये public में, देश की चंड़ता में ये message देने की कोशिश कर रहे हैं, कि election commission बहुत ताकतवर है, और court उनके किसी भी फैसले को छेड़ना नहीं चाता, इसका मतलब आपने एक बहुत बड़े vote परसंट को influence किया है, कि आगचुनाओं के बाद अगर election commission को चाता है, यानि जैसे एक चारा के आएगा तो मोदी ही, यानि कोई भी vote कहीं भी दे दो, आएगा तो मोदी ही, इस विचार को influence वो हो रहा है, कि उस विचार को जो बाकाइदा social media पर हर जगे आपको दिखेगा, कि आप vote किसी को भी दे लो आएगा तो मोदी ही, इस influence को अगर आपने उठाया है, तो ये चुनावी interfere है, अगर intellectual तरीके से इसको देखा जाए, तो आपने एक ऐसे विचार को support करके, दो य मैं directly support मानता हूँ, और इस देश की जनता के साथ एक धोका मानता हूँ, basically, मैं समझता हूँ कि हम जो हैं, चूंकि developing country है, हमारा education system भी developing है, हम उन गहरी बातों को और psychological जो game plans होते हैं, उनको बहुत अच्छे से, ना address करते हैं, ना हम उनको समझ पाते हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं, कि आज भी हम इसकी विन्साजी चर्चा ना करें, ये संभव नहीं है, जो सही बाते हैं, जो विक्सित देशों में होती हैं, जो छोटी-छोटी बाते count होती हैं, हमें भी कम से कम उसकी शुरुआत तो करनी होगी, अब हम अगर कहना शुरू करेंगे, तो जनता समझ करेंगे, इस चीज़ों में हम अंटरफेर तो कुछ भी नहीं करते हैं, बदल तो कुछ भी नहीं करते हैं, और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर, और लाइक करें फेस्बुक पर, और ज्यादा जानकार करेंगे लिए झाल।